मोधी जी गाउन बस कुछी दूरी पे रह गया है जैसे जैसे मैं गाउन के करीब पुश्टा जारा हूँ दिल को सुकून मिलता जारा है सहर में कितनी भी कमाई कर लो मज़ा तो अपने घर अपने गाउन में ही आके आता है घर बापसी करके मुझे तो बहुत मजा आ रहा है बिल्कुल राउल बिल्कुल सही कह रहे हो तुम गाउ बस थोड़ी सी दूरी पे रह गया है हम सब लोग एक साथ मिलके सहर से अच्छी कमाई करके पूरे छे महीने बाद गाउ में लोटी है गाउ की बापसी करके बहुत मजा आ रहा है लेकर मोधी जी एक बाद मैं आपसे गाउ मैं तो आप गाउ में ही रहूंगा यही पे खेती बाली करूंगा सहर में कमाने के लिए बिल्कुल नहीं जाऊंगा यही पे गाउ में रहने का मजा ही निराला है पूरे छे महीने सहर में काम करते रहे लेकिन गाओं की याद आती रही अब जैसी गाओं में पहुँचने वाले हैं दिल को एक सुकून सा मिलता जा रहा है योगी जी अगर तुम यहाँ पे केती बाली करोगे रहे के तो मैं भी अब सहर नहीं जाओंगा यही गाओं में यह चार-पाँज भैसे करीद के दूद बेचने का काम शुरू करूँगा लेकिन मोदी जी एक बात बताओं मुझे तो बापस सहर ही जाना पड़ेगा क्योंकि ना मेरे पास योगी जी के तरह दो-चार बीगा जमीन है ना ही आपके तरह मेरे पास ज्यादा पैसे है जिससे मै भैस करीद के दूद का दंदा सुरू कर दूँ मैं तो जो सहर से छे महीने में कमा के लाया हूँ गाउ में उस पैसे को दो महीने में खा जाओंगा उसके बाद फिर से सहर जाना पड़ेगा लेकिन फिर भी कुछ भी कहो गर बापसी करके बहुत ही अच्छा लग रहा है अंडे भी देती हैं अंडे भी बेशते रहना और मुर्गी की पैतापार भी बढ़ती रहेगी मोदेजी कुछ भी कहलो आप सब लोग बिल्कुल सही कह रहे हो जो सुकून गाउ में है मेरा मतलब अपने घर पे है वो सुकून कहीं पे नहीं है मैं भी सहर कमाने के लिए बि मोदेजी तो आप ही दूसरा काम को ना कर लेना मुझे तो भैसी पालन अच्छा लगता है भैस पालन करके गाउ में दूद बेच के पैसा कमाऊंगा और भाई लोगो वीडियो को लाइक करो चैनल को सब्सक्राब करो